हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो के इन्हेंसर मोड के बारे में। तो गाइस बेसिकली इन्हेंसर मोड में आप लोग क्या कर पाएंगे, जैसे कि आप लोग अगर वीडियो देखते हैं, एप्लीकेशंस अपने फ़ोन में रन करते हैं तो आप लोग को काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है एडवांटेज मिलेगा। एंड साथ ही साथ अगर आप लोग गाने सुनते या फिर आप लोग फ़ोटोज़ वगैरह देखते अपने फ़ोन में, जो कि बेसिकली सब लोग यही करते, तो आप लोग को इन सब में काफ़ी अच्छा यहाँ पे एडवांस फीचर मिलेगा, जो कि मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस इस वीडियो को पूरा देखें एंड समझे। एंड उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं टॉपिक की। तो गाइस बेसिकली मैं आप लोगों को बता दूं एक इंपॉर्टेंट बात कि हमारे ओप्पो के डिवाइस में इस टाइप की कोई सेटिंग यहाँ पे नहीं मिलती है। एंड गाइस वीडियो इन्हेंसर मोड आप लोग को हो सकता है सैमसंग के डिवाइस में मिले, या फिर ओप्पो के ऐसे प्रीमियम डिवाइस है जैसे कि ओप्पो के फाइंड सीरीज़ के फ़ोन हो गए या फिर रेनो सीरीज़ के फ़ोन हो गए, तो इन सब में आप लोगों को डिफ़ॉल्ट सेटिंग हो सकता है यहाँ पे देखने को मिल जाए। बट अधिकतर जो मिड रेंज डिवाइस है ओप्पो के, जैसे कि मैं यूज़ करता हूँ ओप्पो का A thirty seven, A fifty seven, A eighty three या फिर ए थ्री एस वगैरह जो फ़ोन है, इन सब में आप लोग को इस टाइप के फीचर यहाँ पे जो है देखने को नहीं मिलते। एंड देखने को नहीं मिलते तो आप लोग को सिंपली करना क्या पड़ेगा, इसके लिए एक छोटी सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि लगभग दो एम बी की एप्लीकेशन है दोस्तों। इसका लिंक मैं आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। सिंपली आप लोग इस एप्लीकेशन डाउनलोड करें और डाउनलोड करने के बाद आप लोग को ज़्यादा कुछ नहीं करना। यहाँ पे आप लोग को एक एग्जाम्पल के तौर पे दिखाया जाएगा एक फ़ोटो को कि not enhance photo किस टाइप की दिखती है और इन्हेंस वाली फ़ोटो किस टाइप से दिखती है, और कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप लोग को दी जाती है। एंड अगर आप लोग यहाँ पे इन्हेंसर में कुछ डिटेल्स वगैरह पढ़ना चाहते हैं या आप लोग पढ़ सकते हैं, उसके बाद आप लोग को वीडियो इन्हेंसर वाला जो सिस्टम है इसको आप लोग इनेबल कर लीजिएगा। और यहाँ पे हमने इसे सिंपली से इनेबल कर लिया है। और यहाँ पे आप लोग कुछ और भी फीचर यहाँ पे आप लोग को मिलते हैं तो आप लोग अपने हिसाब से सेलेक्ट वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पे एक थर्ड वाला जो ऑप्शन रहता है आप लोग के फ़ोन में बेसिकली एप्लीकेशन में, जो कि ऐप टू इनहेंस, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप लोग वो सारी एप्लीकेशन आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा जिसका आप लोग अधिकतर यूज़ करते हैं। जैसे कि मैंने वीडियो को यहाँ पे इनेबल कर लिया है, उसके बाद कैमरा हो गया, क्रोम ब्राउज़र हो गया, फिर आप लोग का म्यूज़िक प्लेयर, वीडियो प्लेयर, जो भी एप्लीकेशन आप लोग अधिकतर यूज़ करते हैं तो उनको आप लोग यहाँ पे ऑटोमेटिकली इन्हेंस करा सकते हैं इस एप्लीकेशन की मदद से, जो कि अभी मैं आप लोगों को बताऊँगा ये किस टाइप से वर्क करती है। इस टाइप से आप लोग सिंपली कर देना है और थ्री डॉट्स पे क्लिक करें, कुछ बेसिक से आप लोग को इस एप्लीकेशन के फीचर्स बताए जाते हैं और बस इतना आप लोग करना है। और यहाँ पे ऑटो सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी जाती है। ओके फ्रेंड, जैसे मैं यहाँ पे अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन पैनल ओपन करूँगा, मेरे फ़ोन में automatically low power mode on हो चुका है। इसका मैं आप लोग को एक अच्छा खासा वो भी बताऊंगा, एडवांटेज बताऊंगा जो कि बैटरी से रिलेटेड रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एप्लीकेशन इस टाइप से वर्क करना स्टार्ट हो चुकी है। अब जैसे मैं अपने फ़ोन में एप्लीकेशन कोई भी ओपन करूँगा, जैसे कि अभी मैंने एक एप्लीकेशन कौन सी ऐड किया, वीडियो वाली, तो जैसे मैं वीडियो वाली एप्लीकेशन पे ऑन करूँगा तो ऑटोमेटिकली मेरे फ़ोन में जो रहता है।
ब्राइटनेस जो रहता है ऑटोमेटिकली यहाँ पे बढ़ जाता है। ओके फ्रेंड, और काफ़ी अच्छी क्वालिटी यहाँ पे थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइज़ यहाँ पे कर जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे पसंद आया। और इस बैटरी से रिलेटेड बात करें तो इसमें क्या होगा कि आप लोग का देखिए लो पावर मोड तो ऑन ही है, और इसमें आप लोग का बैटरी भी काफ़ी यहाँ पे जो है बैटरी भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे बैकअप आप लोग को प्रदान कर सकती है। तो गाइस कुछ टाइप की सेटिंग थी एंड एप्लीकेशन का लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.